हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Divyajit Gk के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम देखेंगे Tokyo Paralympic 2020 में भारत व राजस्थान का प्रदर्शन। तो paralympic खेल क्या होते हैं? ओलंपिक खेल की तरह ही paralympic खेल होते हैं जो हर चार साल के बाद आयोजित किए जाते हैं। इनका अर्थ ही है ओलंपिक के पैरेलल या समांतर। तो ये ओलंपिक खेल के ख़त्म होने के कुछ हफ्तों या महीनों के बाद शुरू हो जाते हैं और ये उसी सिटी या शहर में खेले जाते हैं जहाँ पर ओलंपिक खेल खेले जाते हैं। paralympic और ओलंपिक में बस यही फ़र्क है कि paralympic में वे खिलाड़ी खेलते हैं जो किसी न किसी शारीरिक समस्याओं से अक्षम होते हैं, मतलब कि paralympic खेल में विकलांग जन भाग लेते हैं, जबकि ओलंपिक में शरीर से पूरी तरह तंदुरुस्त लोग भाग लेते हैं। paralympic खेल आयोजित करवाने वाली संस्था का क्या नाम है? तो ये है अंतर्राष्ट्रीय paralympic समिति। और ये समिति है जो इन खेलों से जुड़े नियम और कानून और इनको कहाँ पे आयोजित करवाना है, ये सारे फैसले समिति के द्वारा लिए जाते हैं। सबसे पहले paralympic खेलों का आयोजन कब और कहाँ हुआ था? तो ये 1960 में हुआ था, इटली की राजधानी रोम में। तो ये पहला ग्रीष्मकालीन paralympic था जो कि 1960 में आयोजित किया गया था। और शीतकालीन ओलंपिक की बात करें तो पहला शीतकालीन paralympic खेल का आयोजन 1976 में स्वीडन में किया गया था। भारत ने अपने पहले paralympic की शुरुआत कब की थी? तो भारत इसमें 1968 में शामिल हुआ था मैक्सिको ओलंपिक से। तो भारत ने 1968 संस्करण के बाद से अब तक यानी 2021 तक इन खेलों में 31 पदक अपने नाम किए हैं, जिनमें 9 स्वर्ण पदक हैं, 12 रजत पदक हैं और 10 कांस्य पदक हैं। paralympic खेलों का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लुडविग गटमैन को। ये एक न्यूरोलॉजिस्ट थे और इन्होंने शारीरिक रूप से असहाय लोगों के लिए इन खेलों की शुरुआत की थी, जो पहले स्टॉक मैंडविल गेम्स के नाम से जाने जाते थे। बाद में इनको इंग्लैंड में paralympic गेम्स के रूप में पहचाना गया। Tokyo Paralympic 2020 paralympic का कौन सा संस्करण था? तो ये सोलहवां संस्करण था जो कि जापान की राजधानी tokyo में आयोजित हुआ था और कोरोना महामारी के चलते इसका आयोजन 2021 में 24 अगस्त से 5 सितंबर तक किया गया। और इस बार paralympic गेम में पांच नए देश भी शामिल हुए, जिनके नेम है Bhutan, Maldives, Grenada, Paraguay, Saint Vincent और ग्रेनाडिनेस। तो ये सोलहवां ग्रीष्मकालीन paralympic था जिसमें एक देशों के 4500 खिलाड़ियों ने 22 खेलों की 540 स्पर्धाओं में भाग लिया था। और इस बार अफगानिस्तान से कोई भी एथलीट नहीं था, उसके बावजूद भी उद्घाटन समारोह में अफगानिस्तान के झंडे को शामिल किया गया, क्योंकि अफगानिस्तान के खिलाड़ी देश पर तालिबान के कब्जे से बने तनावपूर्ण माहौल के कारण इसमें भाग नहीं ले पाए और कोरोना महामारी के चलते भी कुल 21 देशों ने इसमें भाग नहीं लिया।
Tokyo paralympic 2020 का शुभंकर क्या था? तो ये था सोमाइटी। ये एक पिंक कलर का कैरेक्टर है और काफ़ी धैर्यवान शुभंकर है और इसकी विशेषता है कि ज़रूरत पड़ने पर यह बहुत ताकतवर बन जाता है और देखकर ही किसी भी चीज़ को हवा में उड़ा सकता है। जापान में इन कैरेक्टर्स को शुभंकर के लिए लाखों स्कूली बच्चों के द्वारा चुना गया और इसका नामकरण जापान के एक खास प्रकार के चेरी के पेड़ और अंग्रेजी उच्चारण सो माइटी यानी कि इतना शक्तिशाली से लिया गया है। Tokyo Paralympic 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत 24वें स्थान पर रहा और 19 पदक जीते। जो शीर्ष पाँच देश रहे वो थे चीन, जो कि 207 पदक जीते, ब्रिटेन, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका, रूसी पैरालंपिक समिति और नीदरलैंड। Tokyo Paralympic 2020 में भारत ने कितने मेडल जीते? तो भारत ने इसमें 19 पदक जीते और 24वें स्थान पर रहा, जिनमें पाँच स्वर्ण पदक थे, आठ रजत पदक थे और छः कांस्य पदक थे। Tokyo Paralympic में भारत का ये अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था, जहां पे दो खिलाड़ियों ने दो दो पदक अपने नाम किए थे। स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी थे अवनी लेखरा, सुमित अंतिल, मनीष नरवाल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर। रजत पदक यानी सिल्वर मेडल जीतने वाले खिलाड़ी थे भावना पटेल, निषाद कुमार, देवेंद्र झांझड़िया, योगेश कथूनिया, सिंहराज अधाना, मरियप्पन थंगावेलू, प्रवीण कुमार, सुहास यथिराज। और कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले खिलाड़ी थे सुंदर सिंह गुर्जर, सिंहराज अधाना, शरद कुमार, अवनी लेखरा, हरविंदर सिंह, मनोज सरकार। Tokyo Paralympic 2020 में कितने खेल शामिल थे? तो इसमें टोटल 22 खेल शामिल थे और ये एक देशों के 4500 खिलाड़ियों ने 22 खेलों की 540 स्पर्धाओं में भाग लिया। Tokyo Paralympic 2020 में भारत कितने खेलों में शामिल हुआ? तो इन 22 खेलों में से भारत 9 अलग अलग खेलों में शामिल हुआ। भारत से टोटल चौवन खिलाड़ी थे जो इन 9 अलग अलग खेलों में शामिल हुए। Tokyo Paralympic 2020 खेल के उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? तो ये थे टेकचंद, जो कि शॉटपुट स्पर्धा में आठवें स्थान पर रहे पर कोई पदक अपने नाम नहीं कर पाए। Tokyo Paralympic 2020 खेल के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? तो ये थी अवनी लेखरा, जो कि राजस्थान की रहने वाली है और इनका संबंध निशानेबाजी से है। पैरा ओलंपिक खेलों में इन्होंने स्वर्ण पदक जीतना जीता और पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई और ये भारत की ओर से पहला स्वर्ण पदक था। इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता और 50 मीटर राइफल में कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। तो किसी एक पैरा ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट भी बन गई हैं।
तो साल 2012 में एक कार दुर्घटना के बाद से ही वे स्पाइनल कॉर्ड यानी रीढ़ की हड्डी से जुड़ी तकलीफ का सामना कर रही हैं। इन्हें सम्मान स्वरूप राज्य सरकार के द्वारा तीन करोड़ की राशि प्रदान करने की घोषणा की गई है और इनको राज्य सरकार की महिला बाल विकास विभाग ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर भी मनोनीत किया है। Tokyo Paralympic 2020 में किन दो भारतीय पैरा एथलीटों ने दो दो पदक अपने नाम किए? तो ये थे अवनी लेखरा और सिंहराज अधाना। तो अवनी लेखरा के बारे में हम पढ़ चुके हैं, सिंहराज अधाना के बारे में देखते हैं। ये भारत के हरियाणा राज्य के रहने वाले हैं और इनका संबंध भी निशानेबाजी से है। जन्म से ही पोलियोग्रस्त सिंहराज अधाना ने 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा के फाइनल मुकाबले में कांस्य पदक जीता और 50 मीटर पिस्टल स्पर्धा में रजत पदक अपने नाम किया। Tokyo Paralympic 2020 में राजस्थान से कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? तो ये थे छः खिलाड़ी। तो भारत से टोटल चौवन खिलाड़ी थे, जिनमें राजस्थान के छः खिलाड़ी शामिल थे और इन छः खिलाड़ियों में से चार खिलाड़ियों ने पदक हासिल किया। तो ये थे छह खिलाड़ी। देवेंद्र झांझरिया चूरू से हैं, भाला फेंक में रजत पदक हासिल किया। सुंदर गुर्जर करौली से हैं, इन्होंने भी भाला फेंक में कांस्य पदक हासिल किया। संदीप चौधरी झुंझुनू से हैं, ये जैवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं, इन्होंने कोई पदक हासिल नहीं किया। कृष्णा नागर जयपुर से हैं, इन्होंने पुरुष एकल बैडमिंटन में स्वर्ण पदक अपने नाम किया। अवनी लेखरा जयपुर से हैं, इन्होंने दो पदक जीते, स्वर्ण पदक और कांस्य पदक। इनका संबंध निशानेबाजी से है। और श्याम सुंदर जो कि बीकानेर से हैं और इनका संबंध तीरंदाजी से है। किसने Tokyo Paralympic 2020 में भारत को पहला पदक दिलाया? तो ये थी भावना पटेल। और अगर बात करें कि भारत को पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया, तो वो थी अवनी लेखरा। तो भावना पटेल टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं और इन्होंने रजत पदक जीतकर भारत को पहला पदक दिलाया और ये गुजरात राज्य की रहने वाली हैं। Tokyo Paralympic 2020 में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? तो भारत ने कुल पाँच स्वर्ण पदक जीते। paralympic खेलों में किस वर्ष भारत ने पहला पदक जीता? तो भारत ने 1972 में अपना पहला पदक जीता। 1968 में भारत शामिल हुआ था और 1972 में अपना पहला पहला पदक जीता, जो कि जीता गया था तैराक मुरलीकांत पटेकर के द्वारा और इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। Tokyo Paralympic 2020 का आदर्श वाक्य क्या था? तो ये था यूनाइटेड बाय इमोशन, यानी भावना से एकजुटता। Tokyo Paralympic 2020 पुरुषों की जेवलिन थ्रो एफ सिक्सटी फोर स्पर्धा में किस भारतीय पैरा एथलीट ने स्वर्ण पदक जीतने का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा?
तो ये थे सुमित अंतिल, ये भारत के हरियाणा राज्य के रहने वाले हैं और इनका संबंध भाला फेंक से है। तो इन्होंने तीस अगस्त 2021 को Tokyo Paralympic 2020 में देश को दूसरा स्वर्ण पदक दिया। भाला फेंक में एफ सिक्सटी फोर वर्ग में अड़सठ पॉइंट पचपन मीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर हासिल किया। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, आगामी Tokyo Paralympic 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये फ्रांस की राजधानी पेरिस में किया जाएगा। तो बस ये थी आज की video. अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।